भारतीय cricket टीम को नया गेंदबाजी कोच मिल गया है और इसी के साथ gautam gambhir के सहयोग के लिए सपोर्ट स्टाफ में जो एक खाली पड़ा हुआ पद था वो भी भर गया। मतलब कि अब भारतीय टीम के साथ सपोर्ट स्टाफ पूरे हो गए। आपको बता दूं कि जो नए गेंदबाजी कोच बनाए गए हैं उनका ताल्लुक दक्षिण अफ्रीका से है। वो दक्षिण अफ्रीका के पूर्व तेज गेंदबाज हैं और अंतर्राष्ट्रीय cricket में उनका अच्छा खासा अनुभव रहा है और उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय cricket में 544 विकेट भी लिए हैं। तो इतने अनुभवी गेंदबाज को भारतीय टीम का बॉलिंग कोच नियुक्त किया गया है और उनका नाम है मोर्ने मोर्कल। तो मोर्ने मोर्कल भारतीय cricket टीम के नए गेंदबाजी कोच होंगे। तो आज आपको बताऊंगा कि मोर्ने मोर्कल को ही भारत के बॉलिंग कोच के रूप में क्यों नियुक्त किया गया, उन्हें क्यों जगह दी गई। नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 22SCOPE और मैं हूं राकेश रंजन। टीम इंडिया के बॉलिंग कोच के रूप में दक्षिण अफ्रीका के पूर्व तेज गेंदबाज मोर्ने मोर्कल का चयन किया गया है और अब वो भारतीय टीम के गेंदबाजी कोच होंगे। वो पारस महाम्ब्रे की जगह लेने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं और अगले महीने एनसीए जाएंगे और अपना कार्यभार संभालेंगे। वैसे आपको बता दूं कि बांग्लादेश के खिलाफ 19 सितंबर से दो टेस्ट मैचों की सीरीज होनी है और उसी के साथ उनका कार्यकाल भी शुरू हो जाएगा। आपको बता दूं कि मोर्ने मोर्कल को क्यों बनाया गया टीम इंडिया का गेंदबाजी कोच, इसकी भी जानकारी हम ले लेते हैं। देखिए, जो खबरें थी उसके अनुसार जो है विनय कुमार और लक्ष्मीपति बालाजी का भी नाम चल रहा था, लेकिन जब चुनने की बारी आई तो दक्षिण अफ्रीका के पूर्व तेज गेंदबाज मोर्ने मोर्कल को ही चुना गया बॉलिंग कोच के रूप में। तो इसकी जो पहली वजह है वो ये है कि मोर्ने मोर्कल जो है वो gautam gambhir की पसंद थे। देखिए, cricket सलाहकार समिति मुख्य कोच का जो चयन होता है उसके लिए जिम्मेदार है और उसकी प्रक्रिया को वो पूरा करती है, लेकिन उसके बाद जब आप उनके असिस्टेंट के रूप में उनकी सहायता करने के लिए जब अन्य कोचेस को देखते हैं तो वहां पर जो मुख्य कोच होते हैं उनकी बात भी सुनी जाती है और ध्यान देकर सुनी जाती है। तो चूंकि मोर्ने मोर्कल gautam gambhir की पसंद थे तो उन्हें जो है गेंदबाजी कोच बनाया गया है। ये तो हो गई पहली वजह।
इसके अलावा अगर हम अन्य वजह जानने की कोशिश करें तो देखिए, मोर्ने मोर्कल जो कि नामी तेज गेंदबाज थे अपने समय के, और जैसा मैंने आपको बताया कि उनके नाम cricket के तीनों फॉर्मेट में, चाहे आप टेस्ट मैचेस की बात कर लीजिए, वनडे इंटरनेशनल की बात कर लीजिए, टी ट्वेंटी की बात कर लीजिए, सभी में गेंदबाजी करने का एक अच्छा खासा अनुभव है और बाद में वो अन्य टीमों को जो है एक कोच के तौर पर भी अपनी सेवाएं देते रहे हैं, तो उसका भी एक अनुभव है, इस वजह से भी उन्हें वरीयता दी गई है। अब देखिए, भारत को अभी ऑस्ट्रेलिया जाना है पांच टेस्ट मैच खेलने के लिए, वहां आपको एक ऐसे तेज गेंदबाज कोच की जरूरत थी जो उन चीजों के बारे में, वहां की परिस्थितियों के बारे में बेहतर जानता हो। और दक्षिण अफ्रीका का प्रदर्शन ऑस्ट्रेलिया में अक्सर बेहतर रहा है, तो मोर्ने मोर्कल के सिलेक्शन में इसकी भी एक भूमिका है। उसके बाद भारतीय टीम को अगले साल इंग्लैंड के दौरे पर भी टेस्ट सीरीज खेलनी है, तो इसके लिए भी मोर्ने मोर्कल जो हैं वो मुफीद होंगे, वो भारतीय तेज गेंदबाजों को अच्छे से गाइड कर पाएंगे। इसके अलावा अगर भारतीय टीम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचती है तो इंग्लैंड में एक अतिरिक्त टेस्ट भी उसे खेलना पड़ सकता है, तो ये भी एक वजह है मोर्ने मोर्कल के गेंदबाजी कोच के रूप में चयन के लिए। जहां तक भारत की बात है, भारत में भी खेलने का मोर्ने मोर्कल को अच्छा खासा अनुभव है। वो आईपीएल खेलते रहे, बाद में आईपीएल की टीमों को कोच किया। जो नए तेज गेंदबाज, उभरते हुए तेज गेंदबाज निकल रहे हैं, उनके साथ भी उन्होंने समय बिताया है। चाहे मयंक यादव की बात कर लीजिए, आवेश खान की बात कर लीजिए, अन्य तेज गेंदबाज भी जो नए उभरते हैं उनके साथ उन्होंने काम किया है। तो इन कारणों से मोर्ने मोर्कल को भारतीय टीम का गेंदबाजी कोच नियुक्त किया गया है और उम्मीद व्यक्त किया जा रहा है कि मोर्ने मोर्कल जो है वो अपने कार्यकाल में भारतीय तेज गेंदबाजी को एक नई ऊंचाई तक लेकर जाएंगे। और उनका जो कार्यकाल है वो 2027 में जो वनडे का विश्व कप होना है दक्षिण अफ्रीका में, उस समय तक वो भारतीय टीम के बॉलिंग कोच बने रहेंगे। तो अब चूंकि अगला वर्ल्ड कप भी दक्षिण अफ्रीका में है और मोर्ने मोर्कल भी दक्षिण अफ्रीका के हैं, तो वहाँ की पिचेस के बारे में, वहाँ किस तरह की गेंदबाजी की जानी चाहिए, इस बारे में वो भारतीय तेज गेंदबाजों की सहायता अच्छे ढंग से कर सकते हैं। इस वजह से भी उन्हें गेंदबाजी कोच बनाया गया है। तो हम उम्मीद करते हैं कि मोर्ने मोर्कल का कार्यकाल सफल होगा। हम उन्हें उनके भविष्य के लिए ढेरों शुभकामनाएं देते हैं। अभी आपसे अनुमति चाहेंगे, इजाजत दें, नमस्कार।